हेलो बच्चों, हम पढ़ रहे थे Class 4th के इंग्लिश का ग्रामर, जिसमें हमने शुरू किया था adjectives. Adjectives के बारे में मैंने आपको पहले दो वीडियोस में बताया हुआ है। आज हम उसके आगे पढ़ेंगे। मैंने आपको एडजेक्टिव की डेफिनेशंस बताई है और साथ ही साथ मैंने आपको उसके कुछ डिग्रीज बताई जो होती हैं, उसकी तीन मेन डिग्रीज। तो आज हम उसके काइंड्स ऑफ adjectives शुरू करते हैं। तो काइंड्स ऑफ adjectives यानी कितने तरह के adjectives होते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये छह तरह के adjectives होते हैं, जैसे पॉजेसिव, डेमॉन्स्ट्रेटिव, क्वालिटेटिव, क्वांटिटेटिव और नंबर, और आखिर में इंटेरोगेटिव। तो ये जो है हमारे जो एडजेक्टिव के सिक्स टाइप्स होते हैं जो आपको पढ़ने हैं या आपको समझने हैं। तो शुरू करते हैं हम पहला, possessive adjective show that they belong to someone और समथिंग। जो पॉजेसिव एडजेक्टिव का मतलब हो गया, ये वो एडजेक्टिव हो गए तब हम इस्तेमाल करते हैं जब हम वो किसी के लिए इस्तेमाल, वो किसी चीज़ के लिए होता है। मतलब मान लो किसी का बैग है तो हम बोलेंगे ये उसका बैग है या this is his और हर बैग, तो हम किसी के लिए इस्तेमाल करते हैं। या ये उसके फादर हैं, ये उसके पिताजी हैं, ये तब पॉजेसिव एडजेक्टिव यूज़ करते हैं। तो एडजेक्टिव कौन कौन से आते हैं इसमें? My, our, your, his, her, its. तो ये जो है ये सब इसके पॉजेसिव adjectives में आते हैं। तो जैसे कि एक एग्जांपल है, our work is done, यानी हमारा काम जो है वो ख़त्म हो गया है, तो हम खुश हैं। तो ये जो है हमारा our work is done, इसका मतलब कि जो इसमें जो आवर है ओ you are, वो इसमें पॉजेसिव एडजेक्टिव है, क्योंकि हमारा काम, ठीक है। फिर आता है he is your brother, वो तुम्हारा भाई है। तो भाई जो यहाँ पर है, तुम्हारा भाई, वो एक एडजेक्टिव है, यूअर है। He is brother का मतलब नहीं बनता है, he is your brother तब वो आपका ब्रदर है, जैसे यहाँ पे ये है। तो यहाँ पे इस सेंटेंस में यूअर जो है वो पॉजेसिव एडजेक्टिव है। फिर अगला जो है डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, ये है कि ये किसी खास चीज़ के बारे में बताता है या उसके उस खास चीज़ के बारे में जोर देता है। जैसे कि इसमें है दिस, दैट, दीज, दोज. ये जो है ये ख़ास तौर पे इस्तेमाल किए जाते हैं जब हम डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव का इस्तेमाल करते हैं या किसी सेंटेंस में जब हम इनको देखते हैं। तो जैसे गिव मी दोज कार्ड्स, मुझे ये कार्ड्स दे दो। जो ये वाले कार्ड्स हैं, कुछ बोल रहे हैं कि ये मुझे कार्ड्स दे दो। आपने कार्ड्स अमू, अमूमन देखे ही होंगे। तो ये कह रहे हैं कि ये कार्ड्स मुझे दे दो, तो इनके बारे में वो बात कर रहा है। फिर दिस नोटबुक इज़ माइन, ये जो किताब है ये मेरी है, ये वाली जो किताब है ये मेरी है। तो यहाँ पे इन दोनों सेंटेंसेस में जो दोज है और साथ ही साथ दिस, ये क्या है? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। क्यों? क्योंकि ये एक किसी खास कार्ड के बारे में बात कर रहे हैं या एक खास किताब के बारे में बात कर रहे हैं। फिर जो अगला जो है हमारे पास थर्ड, वो है क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। तो क्वालिटेटिव एडजेक्टिव क्या होता है? ये क्वालिटी, मतलब क्वालिटी क्या होती है? किसी की खासियत, तो उसके बारे में बताता है, किसी चीज़ की खासियत के बारे में। जैसे उसकी शेप कैसी है, वो दिखने में कैसा है, उस वो साइज़ कैसा है, उसको छोटा है, बड़ा है, या रंग कैसा है, लाल है, हरा है, पीला है या काला है, कोई सा भी कलर हो, तो ये उसके बारे में ये खासियत बताता है। क्वालिटेटिव का मतलब है कोई खास चीज़, खासियत किसी के बारे में बताना। तो जैसे I have a fast car, मेरे पास एक तेज़ गाड़ी है, मतलब कि वो उसकी खासियत क्या है उस गाड़ी की, वो तेज़ है। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है, तो इस गाड़ी की खासियत क्या है, ये तेज़ है। गाड़ी तो है मगर क्या तेज़ है। फिर इट्स ए टॉल ट्री, ये एक ऊँचा पेड़ है। पेड़ क्या है? ऊँचा। आप देखिए ये एक ऊँचा पेड़ है, मतलब जो पेड़ है इट्स ए ट्री नहीं, ये पेड़ तो है मगर ये काफ़ी ऊँचा है। तो यहाँ पे जो फास्ट है वो क्या है, क्वालिटी बता रहा है गाड़ी की, और जो टॉल है वो पेड़ की क्वालिटी बता रहा है कि वो ऊँचा है। तो उम्मीद करता हूँ बच्चों आपको यहाँ तक ये वीडियो समझ आया होगा। इसके आगे मैं आपको अगले वीडियो में बताऊँगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये तीन समझ आए होंगे। थैंक यू सो मच बच्चों।